देखे दस परसेंट का आरक्षा तो पहले से ही हो गया था हम लोगों ने भी कहा था सुप्रिम कोट ने कर दिया है तो ठीकी है जो उसका हुआ लेकिन अब बाकी जो है न कि ये जरूरी है ये एक बार जाती आधारित जनगन्ना ठीक से हो जाए और दूसरी बात है कि जो आरक परसेंट का है न तो जो लिमिटेड है पचास परसेंट अब उसमें सेड्यूल कास्ट और सेड्यूल ट्राइब उनको तो हम लोग जो उनकी आबाती है उसके हिसाब से करते हैं लेकिन बाकी OBC और EBC का है उनको आबाती के हिसाब से नहीं मिल पाता है तो इसलिए जब वो 10 परसेंट हो गया बहुत अच्छा है तो यह पचास परसेंट का लिमिटेशन है इसको बढ़ना चाहिए यह अच्छी बात होगी और उसके लिए जरूरी है कि पूरे देश का पूरे देश का मतलब की एक एक तरह का सब का आकलत वाताशन जाए ताकि कि इनका क्या आबादी है और उसको देखते हुए को जो मदद दी जाएगी तो इसलिए तो हम लोग सुरू से कह रहे हैं कि होनाची हम लोग तो बिहार में कर रहे हैं जातिया धारित जंगन्ना की मांग थी वो मनिकी अपना कहा राज्य करें, हम लोग तो राज्य में करी रहें, जातिया धारित गन्ना, तो यह की एक चीज की जानकारी होगी, और उसके लिए लोगों का और हर का आर्थिक स्थिती भी, कोई भी कॉमिट्री का होका सब का देख करके, उनको और पढ़िया करने के हम लोग मदद करेंगे, उसके लिए ही सब करवा रहे हैं, तो हम लोग करवा रहे हैं, तो यह देश भर में हो जाया, आई जो 50% पर है, यह और आगे बढ़ जाया, सबसे अच्छा होगा है, बहुत अच्छा